अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे chickenpyazkepakode, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप इनको शाम की चाय में बनाएँ या फिर किसी गेस्ट के सामने बनाएँ, सभी को बेहद पसंद आते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने लिया है एक cup चिकन और इसको अच्छे से वॉश करने के बाद चिकन को छोटे छोटे पीसीस में कट कर लिया था। तो सबसे पहले चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। एक टीस्पून लिया है लहसुन Adrak ka pest और थोड़ा सा डालेंगे नमक या फिर अपने जायके के मुताबिक। और अब मैं इसमें डालूँगी आधे नींबू का जूस। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो चिकन को मैरिनेट करना थोड़ा सा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इससे जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। अब मैं इसको 10 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए रख दूँगी। देखिए चिकन को हमारे रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें कुछ और चीज़ें शामिल करेंगे, जिसमें ये हमने दो बड़े साइज़ की ली है प्याज। प्याज को स्लाइसिस में कट कर लिया था। आधा टीस्पून लिया है Bhuna Pisa jeera powder और एक table spoon लिया है कुटा हुआ धनिया। कुटे हुए धनिया का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है पकौड़ों में। अब थोड़ी सी डाली है इसमें Haldi और आधा टीस्पून लेंगे kuti हुई laal mirch और साथ ही अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी laal mirch का पाउडर। और अब इसमें डालेंगे हम आधा tea spoon Garam masala powder. और यहाँ देखिए मैंने लिया है ये आधा cup besan. और इसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ cup chawal ka Aata। तो अगर आप चावल के आटे का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो तब आप इसमें चार table spoon कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर लें। और अब इसमें डालूँगी मैं बारीक कटा हुआ Hara dhaniya. दो से तीन Hari mirch डाल देंगे बारीक कटी हुई। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा अभी इसमें नमक और डाल देंगे क्योंकि पहले हमने चिकन के हिसाब से नमक डाला था। तो देखिए मैंने मिक्सचर को अच्छे से मिला लिया था और इस तरह का हमारा ये मिक्सचर बना है। हो सकता है आपको थोड़े से बेसन की और ज़रूरत हो। तो चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने ऑयल को पहले ही गर्म करने रख दिया था और ऑयल हमारा मीडियम गर्म है। अच्छा सा कलर आने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखें तीन मिनट के बाद अब हम इसकी साइड को टर्न कर देंगे। गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम पे रखेंगे। तो बहुत ही डिलीशियस से हमारे ये पकोड़े बने हैं। निकाल लेंगे इनको, थोड़ा सा इस तरह से शेक करेंगे। बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही ज़बरदस्त हमारे ये पकोड़े बने थे। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। आजकल बारिशों का मौसम है। अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।